सतगुरु रूपी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. लख वार करा शुक्राना फिर भी थोड़ा ए, तैनू सजदा करे जमाना फिर भी थोड़ा ए। सतगुरु माता जी, आप जी का जितना भी शुक्राना किया जाए उतना ही कम है। आप जी ने ये अनमोल ब्रह्म ज्ञान देकर हमारे जीवन को सफल बनाया है। सफल हुआ है उन्हीं का जीवन जो तेरे चरणों में आ गए हैं। सफल हुई है उन्हीं की पूजा जो तेरे चरणों में आ गए हैं। वाकई में ही सच्चे पातशाह, जिन्होंने भी आप जी की कृपा से इस निरंकार को जाना है, जो आप जी के चरणों में आ गए हैं, उन्हीं का जीवन ही सफल हुआ है, उन्हीं की पूजा ही पूर्ण हुई है। सतगुरु माता जी, आप जिस पर कृपा कर देते हैं वही जन सेवा सिमरन सत्संग से जुड़ पाता है। जैसे कहा है, बिन भागा सत्संग ना लभे। सतगुरु की कृपा के बिना सत्संग भी नहीं मिलता है। जब सतगुरु की कृपा होती है तभी सेवा सिमरन सत्संग मिलता है। हम अपने आप को बहुत ही लक्की मानते हैं कि सतगुरु ने हमें इस रूप में चुना है। और कहते हैं कि जब इस परमपिता परमात्मा को पाने की इच्छा होती है तो इस सतगुरु भी उस पर कृपा कर देता है। और कहते हैं लगातार अगर हम किसी भी काम को पाने के लिए, चाहे वह दुनियावी काम है या आध्यात्मिक कर्म है, उसको पाने के लिए हम कोशिश करते हैं तो एक दिन हम सक्सेसफुल भी हो जाते हैं। ऐसे ही दासी एक story आप जी के चरणों में शेयर करने जा रही है। सतगुरु माता जी के आशीर्वाद लेते हुए दासी वो story आप जी के चरणों में शेयर कर रही है। आप जी परवान करना, अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करना। साध संगत जी कहते हैं, स्कॉटलैंड के राजा रॉबर्ट ब्रूस शत्रुओं से युद्ध में हार गए। उनके बहुत सारे सैनिक मारे गए या बंदी बना लिए गए। महल पर शत्रु सेना का कब्जा हो गया और वह अपने परिवार से भी बिछुड़ गए। ब्रूस अपनी जान बचाकर जंगल में भागे। शत्रु सेना उनका पीछा कर रही थी। ब्रूस घने जंगल में कोई सेफ स्थान खोज खोज रहे थे।
भागते भागते अचानक उन्हें एक गुफा दिखाई दी। वह मौत के डर से बिना कुछ सोचे विचारे उस गुफा में चले गए। वह ठीक से सांस भी नहीं ले पा रहे थे कि शत्रु सैनिकों के आने की आहट आवाज़ उन्हें सुनाई दी। गुफा में एक ही प्रवेश द्वार था। यदि सैनिक गुफा के अंदर आ जाते तो ब्रूस की गिरफ्तारी या मृत्यु निश्चित थी। डर डर के कारण ब्रूस ने तभी देखा कि एक मकड़ी गुफा के प्रवेश द्वार पर एक जाला बुन रही थी। वह वह पर चलती, जाला बुनती, फिर गिर पड़ती। ब्रूस इस दृश्य को देखते रहे। अंत में मकड़ी ने पूरे प्रवेश द्वार पर जाला बना ही लिया। जब शत्रु सैनिक गुफा तक आए तो द्वार पर मकड़ी का जाला बना देख सैनिक समझे कि ब्रूस इस गुफा में नहीं है, क्योंकि जाले को तोड़े बिना कोई भी गुफा में एंट्री नहीं कर सकता था। वे लोग वहाँ से चले गए और ब्रूस की जान बच गई। लेकिन इस घटना ने ब्रूस में अभूतपूर्व साहस का संचार कर दिया, यानी कि इस घटना से ब्रूस के अंदर हिम्मत आ गई। उसने मकड़ी को बारंबार असफलता और फिर मेहनत और अंत में सफलता से प्रेरित होकर अपने परिवार को ढूंढा। यानी कि ब्रूस ने उस मकड़ी से शिक्षा ली कि हमने हारना नहीं है, कैसी भी सिचुएशन हो हमने उसमें हिम्मत रखनी है, मेहनत करनी है, तो एक दिन उसमें सक्सेसफुल हुआ जा सकता है। लेकिन उसने ब्रूस ने फिर अपनी सेना इकट्ठी की और उस पर खूब मेहनत की और फिर शत्रु पर आक्रमण कर जीत हासिल की। असफलता से निराश होने के बजाय उसे प्रेरणा बनकर लगातार प्रयास करते रहे तो सफलता अवश्य मिलती है। इस तरह हमें इस story द्वारा सीखने को मिला है कि किसी भी काम से घबराना नहीं चाहिए, हमें हिम्मत रखनी चाहिए, सतगुरु निरंकार का सहारा लेना चाहिए। जब सतगुरु निरंकार का सहारा हमारे साथ होता है, चाहे वो दुनियावी काम हो चाहे आध्यात्मिक काम हो, उसमें सक्सेसफुल हो ही जाते हैं। इसलिए कहते भी हैं कि सतगुरु बड़ा सहारा लोगों बंदे का रखवाला है, कहे अवतार वही न रूचा जो गुरु का मत वाला है। ये सतगुरु बड़ा सहारा है।
ये सबकी रखवाली करता है, सबकी रक्षा करता है, लेकिन ये उसी की रक्षा करता है जो इसका सहारा ले लेता है, इसकी ओट ले लेता है। फिर कहते हैं कि इससे बड़ा सहारा तो कोई है ही नहीं, और ये सहारा देकर भी कभी चितारता नहीं है, कभी एहसास नहीं दिलवाता कि ये काम मैंने तेरा किया है। ये जिस घर से भी जो सेवा लेना चाहता है उस घर से ये सेवा ले लेता है। सभी घट इसके हैं, सभी हाथ इसके हैं। जिस हाथ से भी ये चाहे आशीर्वाद देना चाहे उस हाथ से ये आशीर्वाद दे देता है। जिस घट में भी बैठ के जो भी काम करवाना चाहे वो काम ये करवा लेता है। सारा संसार इसी का बनाया हुआ है, सारी सृष्टि इसी की है, ये सारी सृष्टि का मालिक है, जो चाहे कर सकता है। लेकिन जो इसका सहारा ले लेता है उसके ऊपर उसके ऊपर अपार रहमत हो जाती है। हम आत्माएं हैं। सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज हमें समझाते हैं कि हम आत्माएं हैं, यह शरीर तो बदलता है और युगों युगों से हम कुछ ना कुछ बनते रहे हैं। अब जब यह मानव शरीर मिला है तो उसका उद्देश्य भी, इसका उद्देश्य भी यही है कि हम इस परमपिता परमात्मा की पहचान कर लें। जब इस भगवान जिसको जाना जा सकता है इसका पता लग जाता है तो हमें यह भी पता लग जाता है कि हम कौन हैं, हम कहाँ से आए हैं और कहाँ हमें जाना है। जीवन लक्ष्य से भटकने के बजाय इसी ओर लगातार फोकस रहने की प्रेरणा देते हुए सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज हमें समझाते हैं, हम असल रूप में मूल से जुड़े और अपने जीवन को इसे एक निरंकार के ऊपर टिका कर रखें। हमारा हर समय और पूरा जीवन ही भक्ति भरा हो। संसार को then देने के लिए हम हमेशा तैयार हों। हमारे मन के भाव आंसू पोंछने वाले और औरों को खुशियाँ देने वाले हों। अपने जीवन की हम ऐसी नींव तैयार करें, परमात्मा के बताए रास्ते पर निस्वार्थ व सहज भाव से चलते चले जाएं। ऐसी बेगरज मोहब्बत वाली भक्ति करते हुए इस परमात्मा के रास्ते पर हमको चलना है। इसको वैसे ही परवान करके इसी का आनंद लेना है। सतगुरु माता जी हमें अलर्ट करते हुए कहते हैं कि हमको यही चेतनता लानी है कि कैसे हमको मूल से जुदा नहीं होना, जो हमारे अस्तित्व का स्रोत है उससे हमें पीछे नहीं होना। हमको समझना है, उसको जानना है। और जब यह जानकारी हमें मिल जाती है, जब इस एक की पहचान हो जाती है, तो जो मन को भटकाने वाली चीज़ें होती हैं वो अपने आप दूर हो जाती हैं। हमने याद रखना है कि भक्ति का मार्ग खंडो तीखी वालों निक्की इस मार्ग चलने वाली है। यह मार्ग आसान नहीं है, लेकिन अगर हमारी अपनी गलती ना भी हो तो हम माफ़ी मांग लें। किसी की गलती हो फिर भी उसे शक का लाभ दे देना, मन में अगर किसी के लिए ऐसा कोई व्यवहार हो फिर भी उस व्यक्ति के प्रति मन के भाव और बोल कड़वे नहीं करने। अपने मन को हमेशा सहज रखना है। भक्ति जीवन में तभी मजबूत होगी जब तक हम निरंकार, हम इस रमे हुए या राम को याद रखेंगे। जब सिमरन में हमारा मन इतना रम जाए कि अगर कोई भी काम कर रहे हैं तो हमने हमारा जो जुड़ाव है, हमारा ध्यान जो है इस सिमरन के तरफ ही कायम रहे। हम अगर कुछ भी काम कर रहे हैं तो यह शब्द हमारे मुंह से लगातार निकलना ही चाहिए, तू ही निरंकार, मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। Satguru mata Sudiksha जी महाराज हमें समझाते हैं कि हर मानव के अंदर निरंकार के दर्शन की भावना होनी चाहिए। साथ ही जिस तरह का जीवन जीना है वह मानवीय विशेषताएं भी हमारे अंदर होनी चाहिए। हमारे मन में क्या भावनाएं होनी चाहिए और किस तरह की भावनाओं से हमें दूर रहना चाहिए, इस बात का हमेशा एहसास ज़रूरी है। सिर्फ ज्ञान लेने तक की बात नहीं है, अगर ज्ञान ले चुके हैं तो भी क्या हम सही मायने में मानव बन गए हैं या अभी भी हमारे जीवन में वही अंधकार है, वही लालच है या कोई भी ऐसी बुरी बात है, तो हमने अपने आप पर काम करना है। सारे रास्ते हमारे सामने हैं और सही गलत की पहचान करने की बुद्धि और चेतनता भी है, तो हमने तय करना है कि क्या हमने अपनी ज़िंदगी में व्यर्थ के कंकड़ कांटे ही उठाने हैं या फूल के समान अच्छे गुणों की दात को लेना है। हमने हमेशा अपने उत्थान की बात सोचनी है, अपनी उन्नति की बात सोचनी है, कभी किसी में कमियां नहीं निकालनी। यही सोचना है कि हम किसी को किस तरह आराम पहुंचा सकते हैं। भक्तों के मनों में तो हमेशा वही भाव, वही खुशी में रहने वाली अवस्था कायम रहती है जिसे उन्होंने आनंद के भाव में खुद जिया होता है। हम मन में ये सोचें कि हमारा जीवन ऐसा हो जैसे भगवान राम जी का था, हम वैसे ही बने। अगर हम अपने मन में अहंकार ना निकालें तो हम रावण वाली प्रवृत्ति के हैं, हम राम वाली प्रवृत्ति के नहीं हैं। हमेशा जो कृपा है उसको हमने कैसे अपने दामन में रखना है, अपने जीवन में रखना है। वो भावना कि हर पल में चाहे स्थितियाँ जो भी निरंकार के द्वारा दी गई हैं, तो इन स्थितियों में अब हमारे श्वास तो सीमित ही हैं, तो हमने उन परिस्थितियों में खुद को ढालना है। पल पल कैसी भी स्थिति हो, हमारी उस स्थिति में ऐसी प्रतिक्रिया निकले जो सच में हमको भी और हमारी प्रतिक्रियाओं से बाकियों को भी यही दिखाए कि ये सचमुच असली रूप में sant nirankari mission के अनुयायी हैं। अहंकार को भक्ति मार्ग की प्रमुख बाधा बताते हुए सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज कहते हैं, अगर हम इतने ज़्यादा अपने अंदर अहंकार और ऐसी चीज़ें रख लेंगे तो हम मानव नहीं, फिर तो हम बांस के समान बन जाएंगे जिसमें थोड़ी सी भी लचक नहीं। फिर हम भी कहीं पर स्थिति के हिसाब से अपने आप को मोड़ भी नहीं पाएंगे। हम देखते भी हैं कि अगर एक पत्थर को दूसरे पत्थर से रगड़ते हैं तो चिंगारी निकलती है। ऐसा ही हाल हमारे अंदर होगा कि यह नेगेटिविटी, यह जो बुरी चीज़ों की चिंगारी अगर हमारे अंदर हमने पैदा कर ली तो फिर चिंगारी को तो सिर्फ हवा ही चाहिए और वह विशाल आग का रूप ले लेगी। इस तरह सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज हमें हर पल समझा रहे हैं कि हमने मानव बन के मानवीय गुणों को अपने जीवन में धारण करना है और सतगुरु की रहमतों के भागीदार बनना है। हमने इन बातों को अपने जीवन में अपनाते चले जाना है, अपना लोक सुखी परलोक सुहेला करना है। खुद इन बातों पर कर्म करके फिर हमने औरों को भी प्रेरणा देनी है कि जिस तरह हमें आज वक्त का सतगुरु समझा रहा है, हमने इनकी शिक्षाओं को अपनाते हुए अपना जीवन सुंदर बनाना है। sampuran hardev vani में सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज हमें समझाते हैं, राम रतन धन बिना जगत में निर्धन है हर एक इंसान। राम रतन धन जिसके पल्ले वो जन है सच्चा धनवान। दुनिया का धन झूठा साधो साथ न जाने वाला है। राम रतन धन दो जहां में काम आने वाला है। दुनिया का धन खर्च करो तो दिन दिन घटता जाता है। राम रतन धन जितना बांटो उतना बढ़ता जाता है।
राम रतन धन इस दुनिया को सदा दिया है संतों ने, कहे हरदेव सौदा सच का सदा किया है संतों ने। इस शब्द द्वारा हमें सतगुरु बाबा जी समझा रहे हैं कि हे इंसान, अगर तेरे जीवन में राम रतन धन नहीं है तो फिर तू निर्धन है, और राम रतन धन अगर तेरे पास है तो तू सही मायनों में सच्चा धनवान है। दुनिया का धन तो झूठा है, यह साथ जाने वाला नहीं है। ये राम रतन धन ही दो जहां में तेरे काम आने वाला है, इस लोक में भी और दूसरे लोक में भी। दुनिया का धन तो अगर खर्च करेगा तो वो तेरा घटता जाएगा, लेकिन राम रतन धन जितना भी खर्च करेगा उतना उतना बढ़ता चला जाएगा। राम रतन धन इस दुनिया को हमेशा संतों ने ही दिया है, ये और कहीं से नहीं मिल सकता। ये सिर्फ संतों की शरण में आकर ही मिलता है। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने सारे ही शब्द का सारांश हमें समझा दिया है कि जिन्होंने इस राम रतन धन का, इस सच का सौदा किया है, ये किसने किया है? ये हमेशा संतों महापुरुषों ने किया है और कहीं से भी ये मिलने वाला नहीं है। जे सुख को चाहे सदा शरण राम की ले। अगर हम सुख, सुख कौन सा है? सुख यही है राम नाम रूपी धन। अगर हम ये पाना चाहते हैं तो हम वक्त के सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज की शरण में आए और अपना जीवन संवारे। ये सारे संसार के लिए आया हुआ है और सारे ही संसार को ये ब्रह्म ज्ञान देकर सुखी कर रहा है। इसलिए आओ हम इस धन को भी इकट्ठा करें जो हमारे साथ जाने वाला है, जो इस लोक में भी हमें सुख देने वाला है और परलोक में भी हमें सुख देने वाला है। हम अपने निज घर की पहचान कर ले, समय रहते हम जाग जाएं, क्योंकि ये समय कभी भी रुकने वाला नहीं है, ये चलता चला जा रहा है। समा गया फिर हथ नहीं आना, अंत समय पछताएगा, धर्म राय ने जमजा गले रोएगा कुरलाएगा। अगर ये समय हाथ से बीत गया, हमें पता नहीं है मालिक ने हमें कितने श्वास बख्शे हैं। अगर ये समय बीत गया तो फिर दोबारा हाथ आने वाला नहीं है, फिर पछताने के अलावा कुछ भी हासिल नहीं होगा। हे इंसान, समय रहते तू जाग जा। और ये मेरा वक्त का सतगुरु जगा रहा है, ये आया हुआ है, ये वक्त का सतगुरु कह रहा है। इस परम ज्ञान की दात को पाकर सेवा सिमरन सत्संग करके अपने जीवन को सुखी बना लो। जिस काम के लिए ये मानव जन्म मिला है वो मानव जन्म का लाहा उठा लो और अपना लोक सुखी परलोक सुहेला कर लो। दासी सभी के लिए सतगुरु माता जी से यही आशीर्वाद मांगती है, सच्चे पातशाह हर घट में आप जी बैठकर हर घट का उद्धार करो। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.